Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल AVTAR STUDY में। आज का हमारा टॉपिक है एवरेज का पार्ट, पार्ट 10, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। जो भी friends हमारी पिछली सभी क्लास को नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वो हमारी पिछली सभी क्लास को ध्यान से ज़रूर देखें। हम इसमें देखेंगे हमारी आज के टॉप, हमारे आज का पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर दिया गया है। हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, 15 संख्याओं का औसत 7 है, यदि प्रथम 8 संख्याओं का औसत 6.5 है और अंतिम 8 संख्याओं का औसत 9.5 है तो मध्य की संख्या क्या होगी। तो हम इसमें देख रहे हैं कि इसमें पूछ रहा है मध्य की संख्या और इसमें हमारा फार्मूला दिया गया है योग बराबर होता है औसत गुणे संख्या। तो हम इसी फार्मूले से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो हम पहले देखेंगे दिया गया है 15 संख्याओं का औसत 7 है, तो 15 संख्याओं का औसत 7 है, पंद्रह गु-, 15 का साथ में हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा योग कितना आएगा, 105। आगे दिए गए प्रथम 8 संख्याओं का औसत 6.5 है, तो हम 8 का मल्टीप्लाई करेंगे 6.5 में तो हमारा कितना आ जाएगा, 52 आ जाएगा। और आगे दिया गया है अंतिम 8 संख्याओं का औसत 9.5 है, तो हम 8 का मल्टीप्लाई करेंगे 9.5 में तो हमारा कितना आ जाएगा, 76 आ जाएगा। तो हम ये 8 संख्याओं का औसत ये है और ये 8 संख्याओं का औसत ये है, हम दोनों को जोड़ेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, छः दो आठ सात पाँच बारह, एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा। ये हमारी टोटल कितनी संख्याएं हो गई हैं, 16। तो हम इसमें देखेंगे हम 16 संख्याओं के योग में से 15 संख्याओं के योग को हम माइनस करेंगे तो हमारी मध्य की संख्या आ जाएगी, जो कि 8वीं मध्य की संख्या होगी। तो हम इसमें देखेंगे क्योंकि 8वीं संख्या है जो हमारी वो 2 बार काउंट हुई है, तो हम इसमें क्या करेंगे, पंद्रह, 16 संख्याओं के योग में से 15 संख्याओं के योग को हम माइनस कर देंगे। तो जो 16 संख्याओं का योग है कितना है, 128 माइनस 105, हम इसको घटाएंगे तो हमारे कितना आ जाएगा, 23। यही हमारी 8वीं संख्या होगी जो कि मध्य की है। हम इसमें देखेंगे हमारा ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट आंसर है। इसी तरह से हमारा दिया गया है क्वेश्चन नंबर 2, दिया गया है 11 परिणामों का औसत 50 है, यदि प्रथम 6 परिणामों का औसत 49 और अंतिम 6 परिणामों का औसत 52 है तो छठवीं संख्या क्या होगी। दिया गया है कि 11 परिणामों का औसत 50 है, तो हम 11 का मल्टीप्लाई करेंगे 50 में, कितना आ जाएगा, 550। आगे कह रहा है 6 परिणामों का औसत 49 है, तो हम 6 का मल्टीप्लाई करेंगे 49 में, कितना आ जाएगा, छः नौ में चौवन की चार, कैरी पाँच, छः चौक चौबीस और पाँच कितना हो जाएगा, 29 हो जाएगा। आगे दिया गया है 6 परिणामों का औसत 52 है, अंतिम 6 परिणामों का, तो हम 6 का मल्टीप्लाई करेंगे 52 में तो हमारा कितना आ जाएगा, छः दूनी बारह की दो, कैरी वन, छः पैंतीस एक इकतीस।
हम इन दोनों का योग निकालेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, ये छः हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, छः सौ छः। ये हमारी टोटल कितनी संख्याएं हैं, बारह। तो हम इसमें क्या करेंगे, बारह संख्याओं के योग में से ग्यारह संख्याओं के योग को माइनस कर देंगे, क्योंकि जो हमारी छठवीं संख्या है वो दो बार काउंट हुई है। तो हम इसमें क्या करेंगे, छः सौ छः में से पाँच सौ पचास को माइनस कर देंगे तो जो हमारी छठवीं संख्या है वो आ जाएगी। तो यहाँ पे छः हो जाएगा, दस में से पाँच जाएगा पाँच। हमारी छठवीं संख्या कितनी है, छप्पन। हम इसमें देखेंगे हमारा ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट आंसर है। इसी तरह से हमारा दिया गया क्वेश्चन नंबर तीन दिया गया है ग्यारह संख्याओं का औसत पैंतीस है। यदि प्रथम छः संख्याओं का औसत बत्तीस हो और अंतिम छः संख्याओं का औसत सैंतीस हो तो छठी संख्या क्या होगी। तो कह रहे हैं ग्यारह संख्याओं का औसत पैंतीस है, तो हम ग्यारह में मल्टीप्लाई करेंगे पैंतीस का, तो कितना आएगा, ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह तिहाई तैंतीस, पाँच अड़तीस। आगे कह रहा है कि यदि प्रथम छः संख्याओं का औसत बत्तीस हो, छः का मल्टीप्लाई करेंगे हम बत्तीस में, छः दूनी बारह की दो, छः त्रिक अट्ठारह, चार बाईस, नहीं यहाँ पे बाईस नहीं होगा, उन्नीस हो जाएगा, कैरी वन था। और हम इसमें देखेंगे आगे कह रहा है और अंतिम छः का औसत सैंतीस हो, तो हम छः का मल्टीप्लाई करेंगे सैंतीस में, तो कितना आ जाएगा, छः सते बयालीस की दो, कैरी चार, छः त्रिक अट्ठारह, चार बाईस। अब हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, दो दो चार, नौ दो ग्यारह की एक, दो एक तीन एक चार। ये कितना हो गया, टोटल हमारी बारह संख्याएं दी गई हैं, ये बारह संख्याओं के औसत का योग है। तो हम इसमें क्या करेंगे, हम इसमें बारह संख्याओं के योग में से हम ग्यारह संख्याओं के योग को माइनस कर देंगे, तो हमारा कितना आ जाएगा, जो हमारा आएगा वो हमारी छठवीं संख्या होगी। तो हम इसमें चार सौ चौदह में से तीन सौ पचासी को हम माइनस कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, चौदह में से पाँच जाएगा, नौ आ जाएगा, यहाँ पे दो आ जाएगा। जो हमारी छठवीं संख्या है कितनी हो जाएगी, उनतीस हो जाएगी। अब हम इसमें देखेंगे हमारा चौथा क्वेश्चन दिया गया है, चौथा क्वेश्चन दिया गया है ग्यारह संख्याओं का औसत तिरसठ है, प्रथम छः संख्याओं का औसत साठ है एवं अंतिम छः संख्याओं का औसत पैंसठ है, तो छठवीं संख्या है। तो दिया गया है ग्यारह संख्याओं का औसत तिरसठ है, तो ग्यारह का हम मल्टीप्लाई करेंगे तिरसठ में तो हमारा योग हो जाएगा कितना, ग्यारह तिहाई तैंतीस, ग्यारह छक्का छाछठ और तीन कितना हो जाएगा, उनहत्तर। आगे कह रहा है प्रथम छः संख्याओं का औसत साठ है, तो हम छः का मल्टीप्लाई करेंगे साठ में तो कितना आ जाएगा, तीन सौ साठ आ जाएगा। आगे कह रहा है अंतिम छः संख्याओं का औसत पैंसठ है, तो हम छः का मल्टीप्लाई करेंगे पैंसठ में तो हमारा कितना आ जाएगा, छः पंच तीस की जीरो और छः छः छत्तीस तीन उनतालीस। अब हम इन दोनों को हम जोड़ देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, तीन तीन छः एक सात। टोटल कितनी संख्याएं हैं, बारह संख्याएं हैं। हम इसमें देखेंगे बारह संख्याओं के औसत के योग में से हम ग्यारह संख्याओं के औसत के योग को हम माइनस कर देंगे तो हमारी छठवीं संख्या आ जाएगी, क्योंकि जो छठवीं संख्या है उसको हमने दो बार काउंट किया है। तो हम इसमें सात सौ पचास में से छः सौ तिरानवे को हम माइनस कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, यहाँ पे सात आ जाएगा, यहाँ पे पाँच, कितना हो जाएगा सत्तावन। जो हमारी छठवीं संख्या है कितनी है, सत्तावन। इसमें ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट आंसर है। इसी तरह से हमारा दिया गया है क्वेश्चन नंबर फाइव, दिया गया है एक नगर में माह के पहले चार दिनों का औसत तापमान अट्ठावन डिग्री सेंटीग्रेड था। दूसरे, तीसरे, चौथे और पाँचवें दिन का औसत तापमान कितना है, छाछठ डिग्री सेंटीग्रेड है। यदि पहले और पाँचवें दिन का तापमान सात अनुपात ग्यारह है तो पाँचवें दिन का तापमान क्या होगा। इसमें दिया गया है कि पहले चार दिनों का औसत तापमान अट्ठावन डिग्री सेंटीग्रेड है और दूसरे, तीसरे, चौथे, पाँचवें दिन का जो तापमान है कितना दिया गया, छाछठ। अब हम देखेंगे दोनों तापमानों के बीच में अंतर कितने का है, तो छाछठ में से अट्ठावन को हम घटाएंगे तो जो अंतर है कितने का है, आठ का है। और इसमें कितने दिन की बात हो रही है, चार दिन की बात हो रही है, तो हम इसमें चार का मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बत्तीस आ जाएगा। अब कह रहा है इसमें कि पहले और पाँचवें दिन का तापमान कितना है, सात अनुपाते ग्यारह है। तो हम पहले मान लेते हैं ए है और जो हमारा पांचवा है कितना है, पांचवा दिन है वो हमारा ई हो जाएगा। इसका अनुपात कितना दिया गया है, सात अनुपात ग्यारह। अब इसमें हम देखेंगे इन दोनों के बीच में अंतर कितने का है, चार का है। तो जो ये हमारा चार है ये कितने के बराबर है, बत्तीस के बराबर है। तो हम इसकी, इसका हम कंपेयर करेंगे, चार का कंपेयर हम बत्तीस से करेंगे क्योंकि ये भी चार ये भी चार दिनों का अंतर है और ये भी चार दिनों का अंतर ही है। तो हम इसमें देखेंगे चार के कंपेयर बत्तीस से करेंगे तो ये एक, एक दिन का निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, बत्तीस, चार अट्ठे बत्तीस। अब कह रहे हैं कि पाँचवें दिन का तापमान, जो हमारा पाँचवा दिन है कितने के बराबर है, ग्यारह के बराबर है। तो हम इसमें आठ का मल्टीप्लाई ग्यारह में कर देंगे, कितना हो जाएगा, अट्ठासी डिग्री सेंटीग्रेड। तो हम इसमें देखेंगे पाँचवें दिन का तापमान कितना आ रहा है, अट्ठासी डिग्री सेंटीग्रेड। इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट आंसर है। इसी तरह से हमारा दिया गया क्वेश्चन नंबर पाँच दिया गया है, एक दिया गया एक बल्लेबाज दस पारियां खेलता है, ग्यारहवीं पारी में वह सौ रन बनाता है। इस प्रकार उसका कुल औसत पाँच रन बढ़ जाता है। उसका वर्तमान औसत क्या होगा। तो हम इसमें देखेंगे जो बल्लेबाज है टोटल कितनी पारियां खेल रहा है, ग्यारह।
तो क्या हो जाएगा? एक, दो, तीन, डॉट डॉट, ग्यारह। और वह ग्यारहवीं पारी में कितना रन बना रहा है? सौ रन बना रहा है। आगे कह रहा है कि इस प्रकार उसका कुल औसत पाँच रन बढ़ जाता है। तो जो उसमें पाँच रन बढ़ रहा है, औसत में बढ़ रहा है, तो जो ग्यारहवीं पारी है सभी पारियों में पाँच पाँच रन बढ़ जाएंगे। तो टोटल कितने रन बढ़े बढ़ेंगे? जो रन हमारे बढ़ रहे हैं वो हमारे एक्स्ट्रा रन है। तो हम इसमें क्या करेंगे, टोटल कितने रन बढ़ रहे हैं, ग्यारह पारियों में पाँच पाँच रन बढ़ रहे हैं, तो कितने रन बढ़ जा रहे हैं, ग्यारह पचे पचपन। टोटल कितने रन बढ़ रहे हैं, पचपन रन बन रहे हैं, बढ़ रहे हैं। तो हम इसमें क्या करेंगे, सौ में से पचपन को माइनस कर देंगे, तो जो हमारे एक्स्ट्रा रन है, जो हमारे रन बढ़े हुए हैं वो हमारे निकल जाएंगे। तो हम इसको माइनस करेंगे तो हमारा इसमें कितना आ जाएगा, पैंतालीस। जो ये पैंतालीस आ रहा है ये हमारा क्या है, पुराना औसत है। इसमें पूछ रहा है कि वर्तमान औसत, वर्तमान औसत कितना होगा, तो इसमें कह रहा है कि कुल औसत रन पाँच बढ़ जाता है, तो इसमें हम प्लस पाँच जोड़ देंगे। और जो ये हमारा पुराना औसत आया ये हमारी दसवीं पारी का है, और अब इसमें हम पाँच रन जब बढ़ जाएगा तो बढ़ रहा है जो ये हमारा कितने, कौन सी पारी का है, ग्यारहवीं पारी का है, जो कि हमारा वर्तमान औसत है। तो कितना हो जाएगा, पचास। तो जो वर्तमान औसत है कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। हम इसमें देखेंगे हमारा ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट आंसर है। इसी तरह से हमारा दिया गया है क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात दिया गया है, सचिन तेंदुलकर ग्यारह पारियों में कुछ औसत रखता है, बारहवीं पारी में वह एक सौ बीस रन बनाता है, परिणाम स्वरूप उसका औसत पाँच रन बढ़ जाता है। नया औसत बताओ, नया औसत मतलब वही वर्तमान औसत पूछ रहा है। तो हम देखेंगे सचिन तेंदुलकर कुल कितनी पारी खेल रहा है, टोटल बारह पारी खेल रहा है। एक, दो, तीन, डॉट डॉट, बारह, बारह हो जाएगा। बारहवीं पारी में कितने रन बना रहा है, एक सौ बीस रन बना रहा है। अब इसमें कह रहे हैं परिणाम स्वरूप उसका पाँच रन बढ़ जाता है, तो उसकी बारहवीं पारी में पाँच रन औसत में बढ़ रहा है, तो सभी पारियों में पाँच पाँच रन बढ़ जाएगा। तो टोटल कितना रन बढ़ रहा है, तो हम बारह में पाँच का मल्टीप्लाई करेंगे, बारह पंचे साठ, टोटल साठ रन उसके बढ़ रहे हैं। तो हम इसमें क्या करेंगे, एक सौ बीस में से हम साठ को माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, साठ। ये हमारा क्या है, ये हमारा पुराना औसत है और जो कि ग्यारहवीं पारी में खेला गया था, ग्यारहवीं पारी में उसने बनाया था साठ रन टोटल। अब कह रहा है कि हमारा वर्तमान औसत कितना होगा, नया औसत जो पूछ रहा है इसमें, तो इसमें कह रहे हैं कि पाँच रन बढ़ जाता है औसत में, तो प्लस फाइव कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, पैंसठ। यही हमारा नया औसत हो जाएगा। हम इसमें देखेंगे हमारा ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट आंसर है।
इसी तरह से हमारा दिया गया है क्वेश्चन नंबर आठ। हमारा क्वेश्चन नंबर आठ दिया गया है, तीन संख्याओं में से पहली संख्या दूसरी संख्या की दो गुना तथा दूसरी संख्या तीसरी की तीन गुना है। यदि तीनों संख्याओं का औसत सौ है तो सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? तो हम इसमें देखेंगे तीन संख्याओं में से पहली संख्या, पहले हम देखेंगे हमारी तीन संख्याएं क्या हैं। पहले हम इसका अनुपात निकालेंगे, ए बी और सी, ये हमारी तीन संख्याएं दी गई हैं। इसमें कह रहा है कि पहली संख्या दूसरी की दो गुना तथा दूसरी संख्या तीसरी की तीन गुना है। तो हम इसमें देखेंगे जो जो पहली संख्या है हमारी वो दूसरी की दो गुना है, तो हमारी तीसरी संख्या इसमें कितनी हो जाएगी, एक हो जाएगी। और दूसरी संख्या क्या है हमारी, तीसरी की तीन गुना है, तो यहाँ पे हमारी दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। अब इसमें आगे कह रहा है कि दूसरी जो हमारी पहली संख्या है दूसरी की दो गुना है, जब हम इसका दो गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन दूनी छः हो जाएगा। तो हम इसमें देखेंगे इसका योग कितना आ रहा है, अनुपाती योग छः तीन नौ एक दस हो जा रहा है। तो आगे हम फार्मूला पढ़े तो योग बराबर होता है औसत गुणे संख्या। तो इसमें औसत कितना दिया गया है, सौ दिया गया है। तो हम इसमें क्या करेंगे, और हमारी संख्याएं कितनी दी गई हैं, तीन दी गई हैं। तो जब हम इसमें योग निकालेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, तीन संख्याओं का औसत कितना दिया गया है, सौ दिया गया है। तो जो योग आ जाएगा कितना हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। तो ये भी तीन संख्याओं का योग है और ये भी तीन संख्याओं का योग है, तो हम इसका कंपेयर कर देंगे। तो दस का कंपेयर हम करेंगे तीन सौ में, तो यहाँ पे एक बराबर कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। अब पूछ रहा है सबसे बड़ी संख्या हमारी क्या है, तो हमारी सबसे बड़ी संख्या इसमें कितनी है, छः है। तो हम तीस का हम छः गुना कर देंगे, कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी। तो जो हमारी सबसे बड़ी संख्या है कितनी हो जाएगी, एक सौ अस्सी। इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट आंसर है। अब हमारा आखिरी क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर नौ दिया गया है, तीन संख्याओं में पहली संख्या दूसरी की दो गुनी तथा दूसरी संख्या तीसरी की ती-, दो गुनी है। यदि तीनों संख्याओं का औसत इक्कीस है तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी। हम इसमें देखेंगे तीन संख्याएं दी गई हैं, पहले हम इसका अनुपात निकालेंगे, ए अनुपात बी अनुपात सी। देखेंगे हम इसमें कह रहा है कि दूसरी संख्या तीसरी की दो गुनी है, तो हम पहले तीसरी संख्या को मानेंगे एक। उसके बाद कह रहा है कि दूसरी संख्या, तीसरी संख्या, दो, दूसरी संख्या है वो तीसरी के दो गुनी है, तो दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। और आगे कह रहा है कि जो पहली संख्या है वो दूसरी की दो गुनी है, तो इसका हम दो गुना करेंगे तो पहली संख्या कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। तब इसका हम अनुपाती योग निकाल लेंगे, चार दो छः एक सात हो जाएगा। आगे फार्मूला हमने पढ़ा था योग बराबर होता है औसत गुणे संख्या। अब हम इसका भी योग निकाल लेंगे, इसमें औसत दिया गया है तो योग बराबर कितना हो जाएगा, तीनों संख्याओं का औसत इक्कीस है और तीन संख्याएं हैं तो कितना आ जाएगा, इक्कीस रिक्का तिरसठ हो जाएगा। ये भी तीनों संख्याओं का योग है और ये भी तीनों संख्याओं का योग है। तो हम क्या करेंगे, इनका कंपेयर करेंगे। तो जो सात है किसके बराबर है, तिरसठ के बराबर है। तो हमारा एक किसके बराबर हो जाएगा, सात नवाई तिरसठ, नौ के बराबर हो जाएगा। अब कह रहा है हमारी सबसे छोटी संख्या इसमें कितनी है, एक है। नौ में हम एक का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। यही हमारी सबसे छोटी संख्या है। तो हमारी सबसे छोटी संख्या कितनी है, नौ है। इसमें हमारा ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट आंसर है। तो friends, ये थी हमारी एवरेज की लास्ट क्लास। मिलते हैं हम आप सभी को नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching this video.